हेलो सोटे इंडर उसमें आप लोग का स्वागत है और आज इस वीडियो में आप लोग को Realme U1 और Xiaomi के Redmi Note 6 Pro के बीच में एक फुल कैमरा कंपारिशन जो वो देने वाला हूँ और यहां पे मैं एंड में आप लोग को बता दूँगा कि दोनों में से कौन से फोन का कैमरा आप लोग को एक दम से बेश्ट यहां पर जो देखने को मिलता है सबसे बहले कुछ इंपॉर्टन बात करता हूँ जिसके बारे में आप लोग को जानना बहुत ही ज़रूरी है चौदा का है इसका 464 साड़े चौदा का है तो इसमें आप लोग को 500 रिपेश ज्यादा देने पड़ेगे लेकिन हाँ प्रोसेसर P70 है तो यह थोड़ा पाउफुल है कंपेर टो 636 के उसके अलावा यहां पर अगर मैं कैमरे की बात करता हूँ तो रेडमी नोट 6 प्रो के के अंदर 12 प्लस 5 का आपको डूल रियर पीसिंग कैमरा मिलता है यहां पर F1.9 का अपर्चर मिलता है 1.4 माइक्रों पिक्सेल मिलते है इसके अंदर जो कैमरा आपको लो लाइट में वह काफी अच्छा होगा वो तम टेस्ट करके बता देंगे रियल में यूवन में आपको 20 के साथ में 2 Mbps का कैमरा मिलता है और यह भी बहुत ही अच्छा होगा दोनों के कैमरे का कंपरेशन करते है रियर फेसिंग, फ्रन फेसिंग, वीडियो सैंपल सब कुछ इस वीडियो में आप लोगो बता रहता हूँ उसके बाद आप डिसाइड कर सकते हैं कि दोनों में से आप लोगो किस के कैमरा जो वो पसंद आता है, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजिए और साथ में ये बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको मेरे लेटेस वीडियो की नोटिफिकेशन जल्दी से मिल जाए अगर आप देखते हैं तो थोड़ा सा औरेंज इस टाइप का आपको फील आ रहा है हाला कि रियल मी यूवन में आप लोगो को बहुत ही नैचुरल कलर जो देखने को मिल रहा है ये वाली एक्चुली में बहुत ही ज्यादा डिफरेंस से आप देखेंगे रियल मी यूवन ने एक्चुली में रियल कलर कैप्चर किया है बलकि रेड्मी नोट 6 प्रो ने कलर ही चेंज कर दिया है उस फ्लावर का तो थोड़ा सा वो आटिविशल सा फील हो रहा था ये वाले देखेंगे तो दोनों की पोट्रेट शॉट्स आपको कुछ इस तरगी का मिल रहा है हाल तो यहां पे भी देखेंगे क्लेरिटी और जो कुछ लिखा हुआ है वह आपको दोनों के अंदर काफी क्लिरली जो दिखाई दे रहा है यह कुछ रैंडम शॉट्स है और दोनों के अंदर आप देखेंगे काफी अच्छे पिच्चेस यहां पर सामने आ चुके यह भी दे देखेंगे अगर में जूम करता हूँ तो कहीं ना कहीं रेडमी नोट 6 प्रो में कुछ ना कुछ एच डिरेक्शन का जो वह सीन लग रहा है हाले कि रियल मी यूवन में इतना नहीं नजर आ रहा है तो यह कुछ आपको यूमन पोट्रेट शॉट्स में कुछ इस तरह की सी मार दिया है इसके अंदर भी यह वाले शॉट्स में भी देखेंगे तो रेडमी नोट 6 प्रो ने एक दम से बाजी मार दिया है और उसके बाद अगर यह वाला शॉट्स भी देखते है तो इसमें भी रेडमी नोट 6 प्रो ने बाजी मार दिया है रियल मी यूवन क्लैरिट सही लगा है दोनों का सेलफी लेकिन Realme U1 ने जो depth लिया है जो color आप देखेंगे जो clarity है वो कच्छा खा गया Redmi Note 6 Pro को zoom करता हूँ ये देखो आप देख सकते हैं आपके आखों के सामने Realme U1 clarity देखेंगे और Redmi Note 6 Pro के अगर आप fadeness देखेंगे तो बहुती अजीब सा मुझे लग रहा है और night के भी अगर आप clarity देख लेते तो Realme U1 में काफी अच्छी light आपको मिल रही compare to Redmi Note 6 Pro के तो दो camera देने के बाद भी 25 megapixel यहाँ पर भारी पढ़ चुका है यहाँ पर अगर मैं कुछ video samples की बात करता हो तो day के अगर आप देखेंगे तो Realme U1 और Redmi Note 6 Pro दोनों की काफी अच्छी वीडियो सामने आईए clarity दोनों में आप लोगों काफी अच्छी मिलती लेकिन Realme U1 में मुझे natural feel जादा आ रहा था compare to Redmi Note 6 Pro के लेकिन आपको Realme U1 में EIS का support बिलकुल भी नहीं मिलता है तो आप देखेंगे बहुती shaky वीडियो है stabilization का खेल यहाँ बहुती गंदा है compare to Redmi Note 6 Pro उसमें आप लोगो EIS का support मिलता है तो stabilization आपको उसमें बहुती कमाल की देखने को मिल रही है night के अंदर मैं actually मैं बहुती ज़ादा impressed था Realme U1 से actually मैं जो pictures click किया था तो बहुती गंदा click किया था लेकिन video यहाँ पे काफ़ी अच्छी लिया है Realme U1 में आप देखेंगे दोनों के अंदर आप लोगो बहुती अच्छी clarity मिल रही है वैसे Note 6 Pro थो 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 बैटर है लेकिन हाँ night के अंदर भी Realme U1 ने video बहुती कमाल का ले लिया है जो मैं थो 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 बस यहाँ पर वही खेले की stabilization आपको properly यहाँ पर Realme U1 में नहीं मिल रहा है compared to Note 6 Pro software update के दुआर अगर push करते ना तो काफी अच्छा रहेगा यहाँ पर अगर मैं selfie के video shots की बात करता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पर दोनों के अंदर आपको बहुत ही अच्छे video samples जो वह सामनी की तरफ आ रहे है अगर मैं कुछ night samples की बात करता हूँ तो यहाँ पर actually मैं कोई बोलने जिसी बात नहीं है Realme U1 में देखेंगे काफी bright है बहुत ही अच्छे colors आ है Redmi Note 6 Pro एकदम से dull हो गया है बिलकुल भी face दिख रहा नहीं है अगर angle change हो जाती है तो बिलकुल भी face नहीं दिखता है तो finally हाँ पर हम conclusion की बात करते हैं और एकदम अगर मैं fair opinion दूँ तो मेरे इसाफ़ से Realme U1 की जो selfie है वो यहाँ पर Redmi Note 6 Pro से better है हाला कि Redmi Note 6 Pro की selfie भी बहुत अच्छी है लेकिन Realme U1 की selfie काफी sharp है काफी काफी clarity बहुत अच्छी है और colors भी अच्छे compare to Redmi Note 6 Pro के हाला कि Redmi Note 6 Pro में जब selfie को तरह से zoom करते है तो थोरा सा वो फेड हो जाता है तो clarity इतनी अच्छी दिखने को नहीं मिलती वैसे Realme U1 काफी कमाल कर रहा है selfie के मामले में लेकिन rear camera जो है वो Redmi Note 6 Pro का better है compare to Realme U1 के यहां rear camera नाइट टो बहुत ही अच्छा है Redmi Note 6 Pro का बहुत ही सही तरीके से उसने पिक्चिस लिया है that भी बहुत ही अच्छा है Realme U1 से तो rear camera इसका battery है हाँ इसमें EIS भी नहीं मिलता है Realme U1 में जबकि Note 6 Pro में आपको EIS भी मिल जाता है तो यह आप क्योंबर depend करता है अगर आपको एकदम selfie centric phone चाहिए तो आप Realme U1 ले सकते है अगर आपको दोनों बराबर चाहिए तो आप Redmi Note 6 Pro ले सकते है यह आप में depend करता है तो यही है दोस्तो मेरी fair opinion finally और conclusion हमारे वीडियो का main part होता है पूरा वीडियो देखने के बाद आप conclusion देख लेगे उसके बाद समझके ही आप अपने comment करके अपनी राही दे सकते है अगर आपको वीडियो पसना है तो जरू से इस वीडियो को लैक करिए बहुत सारे वीडियोस feature में मिलाने वाला हो तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाल बटन दबा के सब्सक्राइब कर लीजिए मिलते हैं आप से के ले वीडियो में एक नए वीडियो को साथ टिल नहीं वे ग्रेट डे एंड आल्वेस कीप स्माइलिंग